विदेश मंत्री सुस्मा सुराज आज यूएन असेंबली की बैठक में हिस्सा लेंगी इस बैठक में अमेरिकी राष्टपती डोनाल टरंप भी मौजूद रहेंगे संयुक तुराष्ट महासभा की इस बैठक में पाकिस्तान सरकार को आतंक के मुद्दे पर खरी खोटी सुनने को मिल सकती है स्वराज की सलाना बैठक में विदेश मंतरी सुस्मा सुराज की तरफ से 29 सितंबर 2018 को दिया जाने वाला भाशन आतंक के मुद्दे पर पाकिस्तान को आईना दिखाने वाला होगा यही नहीं उसके पहले गुरुवार को शार्क देशों के विदेश मंतरियों की बैठक में भी स्वराज की तेवर काफी तल्ख रहेंगे संयुत राष्ट में भारत के प्रतिनीदी सेयद अकबर उद्दीन ने भी कहा है कि आतंकवाद 12 मासी खत्रा है और इससे हर फोरम पर कडाई से निपटना चाहिए स्वराज ने पिछले वर्स इसी मंच से पाकिस्तान को आतंक का निर्यात करने वाली फैक्टरी कहा था जिसको लेकर वहां काफी बवाल हुआ था सूत्रों के मताबिक अगर दोनों देशों के विदेश मंत्रियों के बीच द्विपक्षय मुलाकात का एजंडा कायम रहता तो शायद स्वराज के भाषन का तेवर कुछ औरी होता यहीं नहीं शार्क विदेश मंत्रियों की बैठक का महौल भी दूसरा होता लेकिन भारत की तरफ से इस मुलाकात को रद्ध करने और उसके बाद दोनों तरफ से जिस तरह से कूटनीतिक विवाद और भाषाओं का इस्तिती बेहत तनाव पूर्ण हो गई है भारत के पास पाकिस्तान के आतंकी चहरे को बेनकाब करने के लिए कुछ नए आकड़े और तथ्ये हैं ऐसे में सुस्मा सुराज का भाषन बेहदी तल्ख होगा सुसमा सुराज इस तथ्ये को सामने ला सकती हैं कि कि इस तरह से नई सरकार के साथ रिष्टे सुधारने की भारत की कोशिश को पाकिस्तान के आतंकियों को पना देने वाली सोच से धक्का लगा है इसे तरह से दक्षिन एशिया के विदेश मंत्रियों की बैठक में भी यही बताया जाएगा कि किस तरह से पाकिस्तान के रवये की वज़े से शार्क देशों की रहा कठिन होती जा रही है यानि कि इस बैठक में भारत पाकिस्तान को लेकर बेहत कड़ा रुख अपनाने वाला है और हो सकता है कि अंतरास्टिये मंच से भारत पाकिस्तान को आतंकवाद पर सबसे बड़ी चोट करे जिससे पाकिस्तान को सबक मिले कि भारत से उलजने का क्या अंजाम होता है